सो कैसे हो दोस्तों, I hope सब बढ़िया हो गए। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Xiaomi HyperOS के लॉक स्क्रीन में। तो काफ़ी सारे क्लॉक स्टाइल आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे नोटिस कर पाओगे, डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे मैगजीन वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, तो ये भी आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे होम स्क्रीन में कैसे आप लोग इनको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि देखो लॉक स्क्रीन में तो आपको देखने को मिल जाती है। अब होम स्क्रीन का क्या, जिससे कि हम लोग यहाँ पे इस बाई डिफॉल्ट सी क्लॉक को रिमूव करके यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग क्लॉक यूज कर पाए। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफी सारी क्लॉक विजिट आपको देखने को मिल जाएंगी inspire by Xiaomi HyperOS, and ये काफी ज्यादा कूल देखने को मिल जाती है, जो कि आप लोग यहाँ पे नोटिस कर पाओगे। अब यहाँ पे देखना है थोड़ा सा ये लैगी हो जाता है, क्योंकि काफी हैवी क्लॉक्स हो जाती है यहाँ पे ये एक एक स्क्रीन पे। तो अगर सेपरेट स्क्रीन पे यूज करोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। सारे फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे दिए गए हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, एंड ये सारे HyperOS के क्लॉक स्टाइल में देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप लोग लॉक स्क्रीन यहाँ पे यूज करते हो, वैसे अपनी होम स्क्रीन की क्लॉक भी यूज कर सकते हो, जो कि आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, जो कि काफी ज्यादा ईजी है, आप लोग इनको यहाँ पे यूज कर पाओगे। एंड इन सबको यहाँ पे यूज करने के बाद आपका फोन और भी ज्यादा अच्छी लुकिंग के साथ देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जितनी छोटी हो सके उतनी वीडियो छोटी बनाने की कोशिश करेंगे। वीडियो पसंद आए तो जैसे वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पे मैं अपने एडवाइस को पहले नॉर्मल कर लेता हूँ, फिर आप लोगों को बताता हूँ कि करना क्या है। अब यहाँ पे देखोगे बिल्कुल नॉर्मल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे आप लोगों को यहाँ पे यूज करना है तो सबसे पहले क्या करना है, देखो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे टेलीग्राम पे जाना। टेलीग्राम पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहां से जाके आप लोग यहाँ पे ये वाली फाइल डाउनलोड कर सकते हो, जो कि यहाँ पे एक बैकअप फाइल देखने को मिल जाएगी। इस फाइल को आपको अपने फोन में डाउनलोड करके सेव कर लेना है। सेव करने के बाद अब क्या करना है, यहाँ पे देखो सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद अबाउट फोन ओपन करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा backup and restore. Backup and restore पर टैप करने के बाद मोबाइल डिवाइस को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे पासवर्ड लेगा, स्क्रीन लॉक पासवर्ड टाइप करने के बाद यहाँ पे इन सबको अनटिक करना है, जो कि यहाँ पे देख सकते हो सबको अनटिक करना है इस तरीके से। एंड यहाँ पे देखोगे अदर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएगा सिस्टम एंड ऐप डाटा। इस पर टैप करने के बाद ये स्क्रॉल करोगे सिस्टम लॉन्चर होगा। सिस्टम लॉन्चर को सिलेक्ट करने के बाद बैकअप क्रिएट करना है, कुछ इस तरीके से आपका एक बैकअप क्रिएट होगा। फिनिश कर देना। फिनिश करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आना अपनी होम स्क्रीन पे। होम स्क्रीन पर जाने के बाद फाइल मैनेजर को आपको ओपन करना है। MIUI वाले फोल्डर पे जाना, बैकअप वाले फोल्डर पे जाना, ऑल बैकअप वाले फोल्डर, नंबर वाला फोल्डर, सीरियल नंबर होगा, इसको यहाँ पे टैप करना, होल्ड करना, थ्री डॉट पर क्लिक करना, रीनेम पे टैप करना। इसका यहाँ पे जो रीनेम है इसको आपको प्रॉपर कॉपी करना है कुछ तरीके से, टैप एंड होल्ड करके सिलेक्ट ऑल, यहाँ पे देख सकते हो कॉपी करना एंड इसको कैंसिल कर देना। अब चाहो तो इस फाइल को डिलीट कर सकते हो या यहाँ पे इसको सेव कर सकते हो। अगर आपको अपने डिवाइस को पहले ही ऐसा करना है जैसा सिस्टम यूआई आपने सेव कर रखा है तो यहाँ पे इसको मूव कर सकते हो। एंड जब रिप्लेस करना हो तो नॉर्मल करना हो तो इस फाइल को लगा के आप लोग जो रिस्टोर कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा से भी रिस्टोर हो सकता है, बाय डिफॉल्ट नॉर्मल लुक देखने को मिल जाएगा। तो अभी इसको हम यहाँ पे मूव कर देते हैं इंटरनल स्टोरेज में, कहीं पे भी यहाँ पे इस तरीके से हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब जो फाइल यहाँ पे टेलीग्राम से डाउनलोड करी थी इस फाइल को सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से, थ्री डॉट पे टैप, रीनेम पे टैप करना है एंड यहाँ पे इसको रीनेम कर देना है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। जो वहाँ से कॉपी किया था वो कॉपी करने के बाद रीनेम करना है, सिलेक्ट करना है, आप लोगों को मूव करना है। मूव करने के बाद इंटरनल स्टोरेज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा MIUI, बैकअप, ऑल बैकअप, नंबर वाली सीरीज एंड यहाँ पे जाके आपको इसको पेस्ट कर देना है। And after done all of doing this, यहाँ पे करना है अबाउट फोन ओपन करना, बैकअप एंड यहाँ पे रिस्टोर मोबाइल डिवाइस, यहाँ पे स्क्रीन लॉक पासवर्ड अगेन लेगा एंड यहाँ पे चेकआउट कर लेना, कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। रिस्टोर कर लेना है आप लोगों को, यहाँ पे देखोगे कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थर्टी फोर एम बी के करीब देखने को मिल जाएगा backup file finish and you can check now your home screen. यहाँ पे आपको क्लॉक देखने को मिल जाएंगी काफ़ी सारी, जो कि वर्किंग करती हुई देखने को मिल जाएंगी। अब जो भी यहाँ पे पसंद आए एक ही क्लॉक यूज़ करना है, क्योंकि ज़्यादा you clock use करोगे तो आपका फोन यहाँ पे मे भी देखो लैग हो सकता है कुछ इस तरीके से, जो कि आप लोग यहाँ पे नोटिस कर पाओगे। तो यहाँ पे लैग होने लगेगा, बस एक ही क्लॉक यहाँ पे यूज़ करना, ज़्यादा क्लॉक यहाँ पे यूज़ मत करना, क्योंकि अदरवाइज यहाँ पे क्लॉक काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाती है। एंड आपको यहाँ पे कुछ तरीके से वर्किंग करते हुए देखने को मिल जाएंगी। फिर यहाँ पे ऐप ड्रॉवर वर्क करती है, यहाँ पे क्लासिक वाले यूआई के साथ यहाँ पे वर्किंग नहीं है, तो कुछ तरीके से आप लोग इसको यहाँ पे इनेबल कर सकते हो एंड ये देखने को मिल जाएगा। नॉर्मल करना है तो यहाँ पे जाके सिस्टम का क्लियर ऑल डाटा कर दो, या यहाँ पे जो बैकअप वाली फाइल थी आपकी फर्स्ट टाइम वाली उसको जाके सेलेक्ट करके यहाँ पे आप लोग रिस्टोर कर सकते हो, कुछ तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब बताना वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो इंटरेस्टिंग लगी तो आप लोग यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड इसी के साथ हम मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।